नमस्कार students, welcome to my YouTube channel maths with Amar Jha. मैं इस वीडियो में आपके लिए क्लास टेंथ maths का जो दिल्ली सरकार DOE द्वारा जो SAMPLE PAPER जारी किया गया है उसका सॉल्यूशन लेकर के उपस्थित हूँ। TERM 2 का जो सिलेबस, अ, SAMPLE PAPER दिया गया है सत्र 2021-22 का, उसका सेक्शन ए लेकर के उपस्थित हूँ। जैसा कि आपको ज्ञात है जो कि इसमें जो कुल पेपर, पेपरों की संख्या, आपको क्वेश्चन पेपर के बारे में जानकारी है, यदि नहीं है तो फिर से एक बार रिवाइज करें। इसमें जो पेपर आएगा वो तीन सेक्शनों में बटा होगा। ये सेक्शन ए और ए, फिर बी और सी में। ए में दो नंबर के क्वेश्चन होंगे, टू मार्क्स, और ये इसमें तीन मार्क्स के, इसमें चार मार्क्स के। इसमें प्रश्नों की संख्या होगी, नंबर ऑफ क्वेश्चन होगा इसमें छह, इसमें होगा चार, इसमें भी होगा चार, तो इस प्रकार कुल चौदह प्रश्न आएंगे। इसमें दो में इंटरनल चॉइस होगा, चॉइस दो क्वेश्चन में, और इसमें एक क्वेश्चन में चॉइस होगा, इसमें भी एक क्वेश्चन में चॉइस होगा। यानी जिस चैप्टर के प्रश्न है, पहला प्रश्न उसी चैप्टर के दूसरा प्रश्न भी आएगा। तो कुल आपको चौदह प्रश्न करने होंगे। तो आइए सेक्शन ए में देखते हैं जो कि किस तरह के प्रश्नों का समावेश किया गया है और उसको करने का प्रयास करते हैं। यहाँ भी दिया है जो कि कुल प्र-, चौदह प्रश्न होंगे, तीन खंड, अ ब स, यानी हिंदी में कहते हैं अ ब स, इंग्लिश में ए बी सी। खंड अ में कुल छह प्रश्न जिस जो दो अंक के हैं। खंड ब में कुल चार प्रश्न तीन अंक के। खंड स में चार प्रश्न जिसमें दो केस स्टडी टाइप सवाल भी होंगे। इसमें प्रश्न पत्र में कोई ये विकल्प सामग्री नहीं है। यद्यपि दो अंक में, अ, के दो प्रश्न, तीन अंक तथा चार अंक के एक प्रश्नों में आंतरिक चॉइस, आंतरिक विकल्प दिए गए हैं, यानी इंटरनल चॉइस दिए गए हैं। ऋणात्मक मूल्यांकन नहीं है, कैलकुलेटर का प्रयोग नहीं करना है। आइए अब सवाल को देखते हैं। पहला प्रश्न इसमें है, एक बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया हुआ है और उसका आयतन दिया हुआ है, तो बेलन की ऊंचाई और व्यास का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले बेलन का जो सरफेस एरिया होता है, सरफेस एरिया ऑफ या यहाँ पे आप उसी पे निकाल लीजिए, ये सरफेस एरिया दिया हुआ या आयतन दिया हुआ तो लिखे volume of volume of cylinder और अपॉन में या बेलन का आयतन अपॉन में surface area surface area curve surface area of cylinder. ये दिया हुआ है आपको 924 अपॉन में दो छः चार, दो सौ चौसठ। आप जानते हैं जो कि वॉल्यूम क्या होता है सिलेंडर का, ये होता है पाई आर स्क्वायर और एच अपॉन में, और कर्व सरफेस एरिया क्या होता है? टू पाई आर और एच बराबर में हो गया नौ दो चार और दो छः चार। अब यहाँ से देखिए ध्यान से, इसमें कुछ आपको यहीं पे पाई से पाई कट गया, एक आर से एक आर कट गया, एच से एच कट गया। और इधर भी काटना चाहें तो देखिए ये दो से कट जाता है, होता है एक तीन दो, और ये भी दो से कट जाएगा तो आप लिख सकते हैं चार छः और दो। अब ये ग्यारह से कट जाता है, ग्यारह से यदि काटते हैं तो ग्यारह से, तो ग्यारह को बारह से करेंगे तो ये होता है ग्यारह से काटे ग्यारह चौक चौवालीस, और फिर बचा दो, दो पर आ, ये हो गया चार, दो पर दो, ग्यारह दूनी बाईस। अब ये छः दूनी बारह हो जाता है और सात छः बयालीस हो जाता है। तो इस प्रकार ये सेवन बाई टू बचा, और यहाँ से क्या बचा, आर बाई टू बराबर में सेवन बाई टू, टू से टू कट गया तो are is equal to seven हो गया। अब आते हैं यहाँ पे देखिए आर का वैल्यू निकल गया। अब हम किसी से भी कर्व सरफेस एरिया दो सौ चौंसठ दिया हुआ है, सी एस ए दिया हुआ है आपको टू सिक्स फोर। तो कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, two pi R H is equal to two six four. तो two into twenty two by seven और आर की वैल्यू आपके पास आ गया सेवन और into H is equal to two six four. अब सेवन से सेवन कट गया तो एच is equal to हो जाएगा टू सिक्स फोर अपॉन में two into twenty two, two से इसको डिवाइड करते हैं तो वन थ्री टू हो जाता है और इसको करते हैं तो ये सिक्स जा आ जाता है। तो एच बराबर में छः और एस आर बराबर में सात आपको निकालना है व्यास और उसका अनुपात, व्यास और ऊंचाई का अनुपात। तो ऊंचाई को पहले लिखिए, ऊंचाई या हाइट अपॉन में व्यास, डी होता है व्यास, बराबर में जो होता है तो यहाँ लिख सकते एच बाई टू आर. और एच के बदले क्या है यहाँ पे, एच के बदले तो सात आया, एच के बदले तो छः आया है, तो यहाँ पे लिखे छः और टू आर यानी चौदह, तो इसको करेंगे तो तीन अनुपात सात, तो ये हो जाएगा थ्री is to seven इसका आंसर। वन का ही दूसरा पार्ट कह रहा है सात सेंटीमीटर, सात मीटर व्यास वाले कुएँ को बीस मीटर गहराई तक खोदा गया। खोदने से निकली हुई मिट्टी, यानी एक कुआँ खोदा गया, कुआँ खोद करके यहाँ से जो मिट्टी निकला है उसको एक आयताकार चबूतरे पे फैलाया गया। तो कह रहा है जो कि उसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए, तो ये इसमें लिख सकते हैं चबूतर यहाँ पे दिया हुआ है जो कि चबूतरे को की ऊंचाई ज्ञात करनी है, तो आप मान सकते हैं चबूतरे की ऊंचाई, माना कि चबूतरे की ऊंचाई जो हो गया एच है, ऊंचाई बराबर में एच सेंटीमीटर, या यहाँ पे सारे दिया हुआ मीटर तो एच मीटर। अब देखिए यहाँ पे मिट्टी जो निकलेगा, जितनी मिट्टी इससे निकलेगा उतनी ही मिट्टी यहाँ पे भरा जाएगा, तो दोनों का आयतन बराबर होगा। तो यहाँ पे लिखें बेलन का आयतन, मतलब बेलनाकार कुएँ का आयतन, बेलनाकार कुएँ का आयतन यानी वॉल्यूम ऑफ सर क्या है, cylindrical well is equal to volume of ये आ, ये घनाभाकार चबूतरे का चबूतरे का क्षेत्रफल, आयतन, चबूतरे का, तो दोनों बराबर होगा। अब इसका जानते हैं क्या होता है फॉर्मूला, इसका बेलन का आयतन का क्या होगा, बेलनाकार आयतन, बेलनाकार कुएं का आयतन जो होता है pi r square h, pi r square h, और यहाँ पे हो जाएगा एल बी और एच। अब देखिए पाई के बदले तो बाईस बट्टे सात हो गया और यहाँ पे व्यास दिया हुआ है तो व्यास आर क्या हो जाएगा, इसका आधा seven by two into seven by two, और एच दिया हुआ है बीस मीटर, ये बीस इजकल टू हो जाएगा ये बाईस, बाईस गुने चौदह गुने एच, तो इस प्रकार एच निकल जाएगा, ये सेवन से एक सेवन चला जाएगा और टू से ये इलेवन हो जाएगा, या यहाँ पे वैसे भी टू से इस टू को अभी रहने दें, ट्वेंटी टू से ये ट्वेंटी टू चला जाएगा, या नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ पे एच रहने दीजिए और ये इलेवन काटना चाहें तो इलेवन काट दीजिए और ये टेन काट, ये हो जाएगा टेन। अब हो जाएगा eleven into seven, seven into ten upon में ट्वेंटी टू इंटू फोर्टीन। अब ट्वेंटी टू ये टू जा हो गया, टू ये फाइव जा हो गया, ये सेवन टू जा हो जाता है, तो ये एच बराबर हो गया, एच बराबर हो गया फाइव बाई टू, एच बराबर हो गया फाइव बाई टू, जिसको सॉल्व करेंगे तो टू पॉइंट फाइव और मीटर में है तो ये metre two point five two point five metre हो गया इसका आंसर, चबूतरे की ऊंचाई। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे दूसरा सवाल दिया हुआ, के का मान ज्ञात कीजिए, के का मान ज्ञात कीजिए जिनके लिए द्विघात समीकरण ये है कि अवास्तविक मूल हो, यानी find the value of k for which equation this has no real root. तो नो रियल रूट्स के लिए क्या चाहिए, डी का वैल्यू जो होता है जीरो से छोटा होना चाहिए, माइनस में होना चाहिए। अब यहाँ पे पहले इक्वेशन पे आए, क्या है दिया हुआ है, एक्स स्क्वायर प्लस के और के से सबको गुना करें, ये क्या हो जाएगा टू के एक्स प्लस के स्क्वायर और माइनस के और इधर वाला प्लस टू है। तो देखिए ये ए के बदले तो वन हो गया, ए बराबर में वन, ए बराबर में वन, बी बराबर में हो जाएगा टू के और सी बराबर में ये पूरा, सी बराबर में हो गया के स्क्वायर माइनस के और प्लस टू, ये सी के बदले हो गया। अब आपको for no real roots, for no real roots we have D जो होगा जीरो से छोटा होगा। तो अब d की वैल्यू क्या होता है, B square minus four A C, इसका वैल्यू ये जीरो, तो b के बदले हमारे पास क्या हो गया टू के का स्क्वायर, तो यहाँ पे लिखे टू के का होल स्क्वायर और माइनस फोर इंटू ए के बदले तो एक है, तो ये four into one into C के बदले ये पूरा है, तो लिखे के स्क्वायर माइनस के प्लस टू और ये जीरो से छोटा होना चाहिए। अब इससे हम सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा फोर के स्क्वायर और इसको करते हैं माइनस फोर से तो ये भी हो जाएगा माइनस फोर के स्क्वायर और माइनस को इससे करेंगे तो ये हो जाएगा minus four minus minus plus four के और माइनस को प्लस से करेंगे तो माइनस एट और ये अब फोर के स्क्वायर से फोर के स्क्वायर कट जाएगा तो इसका मतलब हो जाएगा फोर के और ये एट, तो के की वैल्यू क्या हो जाएगा eight by two, eight by four यानी टू, यानी हमारा आंसर आ गया के की वैल्यू दो से बड़ा होना चाहिए। ये हो गया आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखिए बच्चों, इस तरह के सवाल जो आते हैं देखने में कठिन लगता है लेकिन है बहुत आसान। थोड़ा सा ध्यानपूर्वक बनाएंगे तो इस तरह के प्रश्नों के आपके सारे नंबर आ सकते हैं। यहाँ पे दिया हुआ आकृति पी क्यू और आर एस केंद्र ओ है, आर पी क्यू यानी पी क्यू ये हो गया और आर एस ये लाइन हो गया, ये दोनों वृत्त पर दो समान स्पर्श रेखाएं।
दूसरी ओर स्पर्श रेखा ए बी है, ए बी स्पर्श रेखा है, ये है जिसका स्पर्श बिंदु सी है और पी क्यू को ए और आर एस को बी पर प्रतिच्छेद करती है, इसको ए पर और इसको बी पर प्रतिच्छेद करती है। तो सिद्ध करना है कि ए बी बराबर में A D plus B E. तो हम देखते हैं ए बिंदु से जो स्पर्श रेखा है, इस ए बिंदु से स्पर्श रेखा एक ए डी और एक ए सी होगी। तो एक ही बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई बराबर होती है, तो यहाँ पे हो जाएगा A D is equal to A C. और बी बिंदु से स्पर्श रेखा क्या है, ई बी और ई बी सी, और यहाँ पे लिखें ई बी और बराबर में E C, B C, E B equal to B C लिखें या सी बी लिखें, यहाँ ई बी नहीं बी ई लिखा हुआ है, ऊपर में यूज किया गया है तो उसी तरह यूज करें, B E is equal to B C. ये क्या है, एक ही बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा, बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई बराबर होती है। स्पर्श मतलब स्पर्श रेखा को हम कहते हैं tangent drawn from a point, external point, same point. तो ये हो गया हमारा बराबर हो गया। अब आते हैं ये लाइन जो बी ई ए बी बराबर में, ए बी बराबर में देखिए ए बी दो टुकड़ों में बटा हुआ है, एक A C plus B E B C लिख सकते हैं, ए सी प्लस बी सी, और ए सी किसके बराबर है, ए सी किसके बराबर है, देखिए ए सी तो ए डी के बराबर में है, तो यह हो गया A C equal A D, और बी सी किसके बराबर में है, बी ई के बराबर में है, तो यही तो हमें प्रूव करना था। तो ए बी बराबर में A D plus B E proved. तो ये देखिए ये बहुत आसान है, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो इस तरह के प्रश्न के सारे नंबर आपको आ सकते हैं। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखिए यहाँ पे दिया हुआ दी गई आकृति में या ये जो निशान लगाया है, यानी ये इसका मान ज्ञात करने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे बहुत कुछ चीज दिया गया है लेकिन उसका यूज नहीं है। देखिए ये इस कोण के लिए ये कोण जो होता है ये होता है, आप जानते हैं इसके लिए तो ये परपेंडिकुलर हो गया और इसके लिए ये हाइपोटेनियस हो गया। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस में किसमें रिलेशन होता है, ध्यान कीजिए, तो ये होता है साइन और सिक्सटी डिग्री इजकल टू होगा, क्या होता है साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस पी बाई एच। तो लिखे पाँच और बट्टे आई। अब देखिए इसकी वैल्यू ज्ञात करना है। अब साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होता है, रूट थ्री बाई टू और बराबर में फाइव बाई आई। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, ये जो है ऐसे चला जाएगा, आई is equal to हो जाएगा या यहाँ पे रूट थ्री आई लिख सकते हैं, बराबर में हो जाएगा दस। तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई की वैल्यू हो जाएगी दस बट अपॉन में रूट थ्री। तो ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे दी गई सारणी में कह रहा है जो कि माध्य बच्चों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये हम माध्य जब निकालते हैं तो x की तरह यहाँ पे ये है और ये f है, ये f है, ये x की तरह है। तो हम माध्य निकालते हैं तो पहले एफ एक्स निकालते हैं, इसमें एफ एक्स निकालिए, एफ एक्स, तो ये हो जाएगा कितने बच्चे हो जाएंगे पाँच, और इसको सॉल्व करेंगे, सबको जोड़ेंगे तो ग्यारह दूनी बाईस और पच्चीस तिया पिछहत्तर और बारह चौक अड़तालीस और पच्चीस और छः दूनी बारह, सबको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा, इसको जोड़े तो सौ और ये हो जाएगा एक सौ साठ, एक सौ साठ में सत्ताईस जोड़े तो ये हो जाएगा वन एट सेवन। और पर यहाँ पे परिवारों की संख्या सिग, ये सिग्मा एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसको जोड़े पाँच और पच्चीस पाँच तीस और वंस प्लेस पे दो पाँच सात दो नौ पाँच चौदह एक पंद्रह पाँच बीस और दो एक तीन दो पाँच एक छः, तो ये हो गया तो माध्य बराबर में क्या होता है, मीन बराबर में होता है सिग्मा एफ एक्स अपॉन में सिग्मा एफ। तो सिग्मा एफ एक्स क्या हो गया, वन एट सेवन अपॉन में सिक्सटी, जिसको डिवाइड करेंगे तो छः से डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा थ्री और वन थर्टी वन पॉइंट और सिक्स वन जा सिक्स और फिर फोर जीरो ये सिक्स इस तरह से आएगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते इसी का अथवा दिया गया है। यहाँ पे कह रहा है वह वर्ग अंतराल ज्ञात कीजिए जिसका वर्ग चिन्ह 18 दिया है और वर्ग माप 10 दी। तो हम यदि वैसे रफली बनाना चाहें तो बना उसके लिए भी आसान तरीका है। अब देखिए वर्ग चिन्ह 18 दिया है यानी ठीक मिडिल में रहता है, ये 5 है तो पाँच के दो टुकड़े कीजिए, यहाँ पे प्लस फाइव और इधर में माइनस फाइव कीजिए तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच तेईस और ये हो जाएगा, सॉरी ये हो जाएगा तेरह और ये हो जाएगा तेईस, तो तेरह से तेईस हो गया। यदि मैथमेटिकली हम बनाना चाहें तो वर्ग चिन्ह क्या होता है, मान लेते हैं जो कि ये ए है निम्न सीमा और ये उच्च सीमा, निम्न सीमा ए है और उच्च सीमा बी है, तो ये a plus B by two होता है अठारह, ये निम्न सीमा हो गया, ये उच्च सीमा हो गया। ठीक है, तो ये अठारह हो गया, तो ए प्लस बी बराबर में थर्टी सिक्स हो गया। और वर्ग वर्ग माप क्या होता है, बड़े मतलब उच्च सीमा, उच्च सीमा यानी हायर लिमिट माइनस निम्न सीमा होता है, बराबर में दस दिया हुआ है, higher limit minus lower limit, तो हायर लिमिट क्या है, आ, हमने ये बी माना है तो b minus a equal to ten दिया हुआ है, ये इक्वेशन टू हो गया, ये इक्वेशन वन हो गया। तो इस तरह से हम देखते हैं a plus b equal to thirty six और b b minus a equal to ten है, टेन है, तो दोनों को जोड़ेंगे, प्लस करेंगे दोनों को, तो ये कट गया, बचा two b equal to forty six, तो बी is equal to हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, और किसी में रखते हैं, इसी में रखते हैं तो ए का वैल्यू आ जाएगा, ये हो जाएगा twenty three minus a equal to ten. अब Twenty three minus ten is equal to A हो जाएगा, यानी थर्टीन हो जाएगा ए। तो क्लास इंटरवल क्या हो गया, क्लास इंटरवल हो गया आपका, क्लास इंटरवल हो गया ये थे तेरह और तेईस, तेरह से तेईस, ठीक है। दोनों तरीके बन सकते हैं, आप ये भी बना सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको नंबर यदि चाहिए तो थोड़ा सा मैथमेटिकली बनाएँ, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल दिया है आपको, कह रहा है ये के शून्यक समान हो, तो यानी ये इक्वेशन है जिसके जीरोज इक्वल है, तो जीरोज इक्वल के लिए क्या होता है, B square minus four A C equal to zero होता है। तो यहाँ पे देखिए इसके बदले क्या दिया हुआ है, बी के बदले ए के बदले दिया हुआ है, ए के बदले दिया हुआ है M square plus N square, और बी के बदले क्या दिया हुआ है माइनस टू और एम पी और प्लस एन क्यू, और सी के बदले दिया हुआ है P square plus Q square. तो इस फॉर्मूले में हम सजाएंगे तो देखेंगे क्या हो जाएगा, माइनस है तो इस सब का minus two M P plus N Q का स्क्वायर और माइनस फोर और ए के बदले है M square plus N square और सी के बदले है P square plus Q square is equal to zero. अब इसको इसका इक्वेशन स्क्वायर करेंगे तो टू का तो हो जाएगा फोर और इसका हो जाएगा M square P square plus N square Q square plus two M P N Q, ये हो जाएगा। और इसको करेंगे तो ये हो जाएगा आपका, पहले फोर से कर लेते हैं, फोर पहले इससे कर लेते हैं तो ये हो जाएगा M square P square, M से करते हैं तो, और M square Q Q square plus में करते हैं एन स्क्वायर से तो N square P square plus N square Q square हो जाएगा। अब ब्रैकेट खोल और बराबर में जीरो दिया हुआ है, ये भी लिखना है।
अब इसको सॉल्व, इसका ब्रैकेट खोलते हैं तो four m square P square plus four n square Q square plus eight m P N Q, और इधर हो जाएगा आपके पास फोर एम स्क्वायर और पी स्क्वायर, माइनस से भी गुणा कर रहे हैं हम, तो ये minus four m square Q square और, अ, माइनस में four n square P square. अब फोर ब्रैकेट <coughs> फोर एक ही साथ कॉमन लेके हटा भी सकते थे, अ, और फोर पहले भी ब्रैकेट लेके हटा सकते थे, हमने यहाँ तक किया है plus sorry minus four n square Q square is equal to zero. अब देखिए यहाँ पे कुछ कटेगा, four m square P square और यहाँ पे four m square P square, एक प्लस में एक माइनस में, four n square Q square, four n square Q square. अब बचा हमारे पास eight m P N Q minus four m square Q square minus four n square P square is equal to zero. अब हम क्या करें, माइनस फोर कॉमन ले लें तो हमारे पास, और इधर से लिखना शुरू करते हैं तो ये हो जाएगा two, two, sorry, four common ले लिए तो माइनस वाला प्लस में हो जाएगा, तो, अ, आपका हो जाएगा m square Q square Q square और प्लस में एन स्क्वायर पी स्क्वायर और प्लस ये माइनस में हो जाएगा two M M P N Q बराबर में जीरो, तो ये माइनस फोर उधर चला जाएगा। अब देखते हैं ये हो जाएगा M Q minus N N P का स्क्वायर बराबर में जीरो, तो ये, अ, स्क्वायर भी उधर चला जाएगा, M Q minus N P is equal to zero का रूट यानी जीरो, तो इस प्रकार हो जाएगा हमारे पास M Q, M Q is equal to N P. यही प्रूफ करना था हमारे, हमें। देखिए ये दिया हुआ है M Q is equal to P N यानी एन, एन पी, ठीक है, ये हो गया हमारा प्रूफ। लंबा था लेकिन है आसान।
अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट में हम नेक्स्ट वीडियो लेकर के, नेक्स्ट पार्ट लेकर के आऊँगा। धन्यवाद।